आपके स्टोर से सामान ग्राहक तक झटपट पहुँचाने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
नमस्कार, स्वागत आप सभी का बाजारों की चाल में। मैं हूँ आपके साथ अखिलेश राठी और बाजारों की चाल में आप सभी के लिए एक बार फिर से लेकर आ गया हूँ यहाँ पे कम्युनिटी बाजार का अपडेट। जानेंगे कि शाम के कारोबारी सत्र में कृषि फसलों का वायदा बाजार आज हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन कैसा ट्रेड करता नजर आ रहा है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपको एक ऐप के बारे में बताना चाहूँगा। एक ऐसी ई कॉमर्स ऐप आई है नई मार्केट के अंदर जिससे आप लॉकडाउन में घर बैठे-बैठे भी पैसा कमा सकते हैं। इस ऐप का नाम है my big bliss, M Y my B I G B L I double S, my big bliss. इस ऐप से आप घर बैठे भी पैसा कमा सकते हैं, चाहे आप स्टूडेंट हैं या फिर आप एक गृहिणी हैं या फिर आप एक कुछ नया बिजनेस स्टार्ट करना चाह रहे हैं, कुछ बढ़ाना चाह रहे हैं या फिर अपनी सेल में ग्रोथ करना चाह रहे हैं, अपनी ग्राहकी बढ़ाना चाह रहे हैं, तो आप माई बिग ब्लिस ऐप को डाउनलोड करके इसका फ़ायदा उठा सकते हैं और लाभ कमा सकते हैं। इस ऐप का फ़ायदा उठाने के लिए आपको बस करना इतना सा काम होगा कि आपको प्ले स्टोर पर जाना है, अपने फ़ोन में इस ऐप को जल्दी से डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद इस पर आपको एक अपना एक स्टोर बनाना है। स्टोर आपको किस चीज़ का बनाना होगा वो भी बता देता हूँ। जैसे फॉर सपोज आप कपड़ों का बिजनेस करना चाहते हैं तो आप कपड़ों के नाम से या फिर अपने किसी नाम से स्टोर बना सकते हैं। उसके बाद आपको इस ऐप पर कपड़े चढ़ाने होंगे कि आप किस टाइप के कपड़े बेचना चाह रहे हैं, उनके प्राइसेस क्या रहेंगे। उसके बाद जब आपका स्टोर लाइव हो जाएगा तब आपके पास ऑर्डर्स आने शुरू हो जाएंगे। तो घर बैठे-बैठे भी आप लॉकडाउन में भी इस ऐप के द्वारा पैसा कमा सकते हैं। और इसके लिए ना ही आपको एक रुपया रजिस्ट्रेशन चार्ज देना है, ना ही किसी तरह की कैसी भी कोई भी फीस देनी है। इस ऐप पर आप फ्री में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और फ़ायदा उठा सकते हैं। ना ही ऐसा ज़रूरी है कि आपको कहीं पे जाके कुछ कंपनी का रजिस्ट्रेशन करना है, कुछ नहीं करना है। इस ऐप पर एक ठेले वाला भी जो फल और सब्जियां बेचता है वो भी इस पर व्यापार कर सकता है। इसी के साथ शुरुआत कर लेते हैं यहाँ से आज के कम्युनिटी बाजार के अपडेट की। तो शाम के कारोबारी सत्र में सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पे कैस्टर सीड से। तो हम देख रहे हैं यहाँ पे कि कैस्टर सीड का वायदा बाजार आज शाम के कारोबारी सत्र में तिरसठ सौ चौबीस पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। हम देख रहे हैं कि जो कैस्टर सीड ऊपर में पैंसठ सौ पचास, पैंसठ सौ छियासठ के बाद चौंसठ सौ के लेवल्स पर स्टक हो गई थी, अब वही कैस्टर सीड की कीमतें तिरसठ सौ के स्तर पर कारोबार करती नजर आ रही हैं। सुबह के कारोबारी सत्र में हमने कैस्टर सीड का वायदा बाजार को बासठ सौ पचास के भी लेवल्स पर ट्रेड करते देखा था, लेकिन अब देख रहे हैं कि सुबह के मुकाबले कुछ बढ़त है, लेकिन तिरसठ सौ के लेवल्स पर ही कारोबार करता नजर आ रहा है। तो कैस्टर सीड में जो कीमतें सीमित दायरे में कारोबार करती नजर आ रही है, इसके काफ़ी सारे कुछ कारण हैं जो आपके साथ साझा करना चाहूँगा।
सबसे पहला तो ये कि जब से ये ओमिक्रॉन आ गया है तब से ही हम देख रहे हैं कि कैसे सीड की जो एक्सपोर्ट डिमांड है वो थोड़ी कम हुई है। चाइना की तरफ से पिछले साल के मुकाबले इस बार जो कैसे की जो मांग है वो बहुत ही कम हो गई है, क्योंकि कोरोना के बाद से भारत और कैस और भारत और चाइना का जो बिजनेस रिलेशंस हैं, जो बिजनेस की गतिविधियां हैं वो थोड़ी ठीक-ठाक नहीं देखने को मिली, या फिर ऐसा भी कह सकते हैं बहुत ही कम ना के बराबर देखने को मिल रही है। क्योंकि पिछले साल जब चाइना की तरफ से भारतीय कैसे की मांग निकल के सामने आई थी तो उस समय हमने देखा था कि कैसे की कीमतों में एकदम से अचानक से उछाल देखने को मिला था, जिसकी वजह से कीमतें 6000 के भी पार गई थी। अब देख रहे हैं कि चाइना की तरफ से एक्सपोर्ट डिमांड, चाइना की तरफ से मांग इतनी है नहीं भारतीय कैसे की, और दूसरा जो घरेलू मांग है कैसे की वो भी कुछ ज़्यादा खास देखने को नहीं मिल रही है। जो इंडस्ट्रियल डिमांड है कैसे की वो भी कुछ ज़्यादा देखने को नहीं मिल रही है, कैसे की डिमांड में कुछ ज़्यादा सुधार देखने को नहीं मिल रहा है, बल्कि जो डिमांड है पहले से वो भी थोड़ी कम होती नज़र आ रही है। पहले बुआई का रकबा थोड़ा कम बताया जा रहा था, हालांकि पिछले साल के मुकाबले इस बार कम ही रहने वाला है, लेकिन जो बुआई का रकबा पहले कम बताया जा रहा था उस अनुमान में बढ़ोतरी हुई है, जिसकी वजह से इसका असर भी कैसे की कीमतों में नरमी की रुख के तौर पर पड़ता नजर आ रहा है। इसी के साथ बात करें यहाँ से अगर आवकों की, तो नई आवकें भी आ जाएंगी, अब फसल नई फसल आ जाएगी कैसे की, तो कैसे कि जैसे ही आवकों का प्रेशर बढ़ेगा तो उसका असर भी बाजारों पर पड़ता नजर आएगा। तो अभी कहीं से ऐसा कुछ एज सच कुछ डिमांड नहीं निकल के सामने आ रही है, या फिर एज सच कोई फंडामेंटल निकल के सामने नहीं आ रहा है जो कैसे सीड की कीमतों को ऊपर में तेजी की ओर लेके जाए। पहले सबको लग रहा था कि कैसे सीड काफ़ी अच्छी तेजी दिखला देगी, कैसे सीड का बाजार 6900 तक जाता नजर आ सकता है, पहले सबको ऐसे ही उम्मीद लगती नजर आ रही थी। लेकिन फिर धीरे-धीरे बाजार के जो सेंटिमेंट्स हैं, जो बद, उसमें बदलाव होता नजर आया, फंडामेंटल्स कुछ चेंजेस होते हुए नजर आए, जिसकी वजह से कैसे सीड की कीमतों में एक सीमित दायरे के बाद अब हो सकता है कि एक नरमी का रुख भी देखने को मिले। आपको बता दें कि जो एक्सपर्ट हैं हमारे केडिया एडवाइजरी के डायरेक्टर अजय केडिया, उनके मुताबिक अगर इस बार आज जैसे हफ्ते का आखिरी कारोबारी दिन है, तो आज अगर कैसे सीड का वायदा बाजार चौंसठ सौ या चौंसठ सौ के नीचे की क्लोजिंग देता है तो हो सकता है कि यहाँ से कैसे सीड का वायदा बाजार 300 से 400 पॉइंट की और गिरावट दिखा दे और जो कीमतें हैं वो 5800 से लेकर 6000 के एक सीमित दायरे में ही रह, रह जाए, जो कि हमने पहले आते हुए देखी थी। पहले भी हमने देखा था कि जो कैसे सीड का जो वायदा बाजार था अट्ठावन सौ से 6000 के बीच में स्टक होकर रह गया था। तो हो सकता है कि एक बार फिर से वही वाला सिनेरियो कैसे के अंदर फिर से बनता नजर आ जाए।
आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ से बिनौला खल की। तो बिनौला खल का दिसंबर वादा देख रहे हैं कि 2733 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। हम देख रहे हैं कि बिनौला खल का वायदा बाजार आज भी हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन भी 2800 का लेवल तोड़ने के बाद 2700 के घरों में ट्रेड करता नजर आ रहा है। लेकिन बिनौला खल में जो एक्सपर्ट्स अभी हाल फिलहाल में बता रहे हैं कि तेजी का ही रुझान है। तेजी का रुझान क्यों है, इसके भी काफ़ी सारी वजह हैं। एक तो ये है कि बिनौला खल की अब कहीं ना कहीं इंडस्ट्रियल डिमांड निकल के सामने आ सकती है और जो डिमांड होगी वो स्पेशली पोल्ट्री से और डेयरी सेक्टर से निकल सकती है। पोल्ट्री सेक्टर में पशु चारे के रूप में बिनौला खल का इस्तेमाल किया जाता है और डेयरी सेक्टर में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। दूसरा, जो पाउडर्ड मिल्क, जो पाउडर मिल्क होता है उसकी भी कीमतों में तेजी देखने को मिली है, जिसका असर कहीं ना कहीं बिनौला खल की कीमतों पर पड़ता नजर आ सकता है। और बिनौला खल इकलौता ऐसा पदार्थ है जो दूध में फैट की मात्रा को बढ़ाता है और जिस दूध में फैट की मात्रा ज़्यादा रहती है उस दूध की डिमांड भी ज़्यादा रहती है और उस दूध की कीमतें भी ज़्यादा मिलती हैं। तो पोल्ट्री की तरफ से, डेयरी की तरफ से बिनौला खल की जो इंडस्ट्रियल डिमांड है वो कहीं ना कहीं निकल के सामने आ सकती है, जो बिनौला खल की कीमतों को ऊपर में लेके जा सकती है। आपको बता दें कि बिनौला खल में, बिनौला खल के अलावा भी और इसके ऑल्टरनेटिव्स होते हैं, लेकिन उनमें फैट बढ़ाने की क्षमता नहीं होती है, उनमें प्रोटीन बढ़ाने की क्षमता होती है। तो इसलिए बिनौला खल की जो पूछ परख है वो थोड़ी ज़्यादा हो जाती है। फिर दूसरा, जो बाकी डीओसी होंगे, जो बाकी खल होंगे, जनवरी फरवरी, फरवरी या मार्च तक, अगले साल की बात कर रहा हूँ मैं, ये फरवरी 2022 या मार्च 2022 तक बिनौला खल की जो इंडस्ट्रियल डिमांड है वो काफ़ी अच्छी देखने को मिल सकती है। और बाकी खल के आने से पहले, जैसे sarson खल हुआ या बाकी खल हुए, बाकी डीओसी के आने से पहले ही बिनौला खल की कीमतों में काफ़ी अच्छा उछाल देखने को मिल सकता है। अजय केडिया के मुताबिक बिनौला खल, अजय केडिया के मुताबिक बिनौला खल मार्च 2022 तक आपको 3800 से लेकर 4000 तक के भी लेवल्स दे दिखलाता हुआ नजर आ सकता है। बिनौला खल की कीमतों में काफ़ी शानदार तेजी देखने को मिल सकती है और बिनौला खल उन कमोडिटीज़ की लिस्ट में शामिल हो सकता है जो आपको 2022 में अच्छा मुनाफा देते नजर आ सकते हैं। तो अभी जो लेवल है वो इतना ही देखने को मिल रहा है, लेकिन दिसंबर के अंत तक या जनवरी तक बिनौला खल में धीरे धीरे तेजी बननी शुरू हो जाएगी, इंडस्ट्रियल डिमांड पिकअप होनी शुरू हो जाएगी, जो कि मार्च 2022 तक इतनी बढ़ जाएगी कि 3800 से लेकर 4000 तक के भी लेवल्स बिनौला खल की कीमतों में देखने को मिल पाएंगे। तो ओवरऑल रुझान बिनौला खल में अभी हाल फिलहाल में तेजी वाला रहने वाला है।
बात करें यहाँ से अगर अब धनिया की, तो धनिया का दिसंबर वादा देख रहे हैं 8,710 पर सस्टेन होकर चल रहा है, एक फीसदी की तेजी है। हम देख रहे हैं कि धनिया का वायदा बाजार आज भी 8,700 के ऊपर हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन शाम के कारोबारी सत्र में सस्टेन होकर चल रहा है 8,700 के ऊपर। आपको बता दें कि धनिया की इस बार बुआई कम देखने को मिली है, कैरी ओवर स्टॉक भी कम बताया जा रहा है और थोड़ी शॉर्टेज देखने को मिल रही है मंडियों के अंदर, जिसकी वजह से हाजिर में कीमतों में ठीक ठाक रुझान देखने को मिल रहा है, उछाल भी है और वायदा में भी इसका कहीं ना कहीं जो रिफ्लेक्शन है वो भी बनता नज़र आ रहा है। आपको बता दें कि धनिया भी 2022 में काफ़ी शानदार मुनाफा देता हुआ आपको दिख सकता है। अजय केडिया के मुताबिक धनिया साल 2022 में आपको 12,000 तक की भी लेवल्स दिखा सकता है। तो धनिये में भी आने वाले दिनों में तेजी का ही रुझान देखने को मिलता रहेगा और हो भी सकता है कि आने वाले कुछ हफ्तों में जो धनिया है वो एक बार फिर से 9000 या 9100 के जो लेवल्स हमने पहले आते देखे थे वो एक बार फिर से देखने को मिले। बात करें यहाँ से अगर जीरे की, तो जीरे का दिसंबर वादा देख रहे हैं 16,000 से नीचे लुढ़का है, 15,960 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, लगभग आधे फीसदी से ज़्यादा की करेक्शन है। जीरे में भी तेजी का ही रुझान बता रहे हैं एक्सपर्ट। जीरे की जो जीरे का एक्चुअली प्रोडक्शन ठीक ठाक है, कैरी ओवर स्टॉक थोड़ा कम है, लेकिन प्रोडक्शन ठीक ठाक रह सकता है। बुआई बड़े पैमाने बुआई में बढ़ोतरी है, लेकिन बुआई ज़्यादा होने के बावजूद भी, उत्पादन ज़्यादा रहने के बावजूद भी जो जीरे की कीमतों को सपोर्ट देता नज़र आएगा वो होगा जीरे की एक्सपोर्ट डिमांड। जानकारों का कहना है कि जनवरी के अंत तक, जनवरी फरवरी तक जीरे की जो कीमतें हैं काफ़ी शानदार तेज़ी देखने को मिलेगी। जीरे की कीमतों के अंदर जो जीरे की कीमतों को ऊपर में 21,000 तक लेके जा सकती हैं। हमारे जो एक्सपर्ट है अजय केडिया, उनके मुताबिक जीरा साल 2022 में आपको शानदार रिटर्न देता नजर आ सकता है। 21,000 तक के भी लेवल्स जीरे में देखने को मिल सकते हैं। इसी के साथ बात करें यहाँ से अगर हल्दी की, तो हाल फिलहाल में हमने हल्दी की कीमतों में भी अपसाइड मोमेंटम बनता हुआ देखा है। हल्दी की कीमतों की बात करूं अगर तो दिसंबर वायदा इस समय 7,776 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। हमने हल्दी को कल के कारोबारी सत्र में 8,000 तक के भी लेवल्स दिखाते हुए देखा था कि हल्दी की कीमतें एक बार फिर से 8,000 तक ऊपर में जाती नजर आई थी। दरअसल हल्दी के जो उत्पादन है ठीक ठीक ठाक ही है, कैरी ओवर स्टॉक भी ठीक ठाक बताया जा रहा है। एज सच कोई एक्सपोर्ट डिमांड इसकी देखने को नहीं मिली है। हल्दी की कीमतों में तेजी तभी देखने को मिल सकती है अगर इसकी कोई घरेलू डिमांड बड़े स्तर पर बनती नजर आए या फिर इसकी कोई एक्सपोर्ट डिमांड काफ़ी अच्छे निकल के सामने आए। अभी हाल फिलहाल में ये जो तेजी बनती नजर आई थी वो इसलिए तेजी बनती नजर आई थी क्योंकि दक्षिण भारत में यानी कि जो साउथ इंडिया है वहाँ पर अभी हाल फिलहाल में बारिश देखने को मिली थी, जिसकी वजह से हल्दी की जो कुछ फसलें हैं वो थोड़ी ख़राब होती हुई नज़र आई हैं, नष्ट होती नज़र आई, जिसकी वजह से हल्दी की जो क्वालिटी है वो थोड़ी कम होती नज़र आ सकती है। इसकी वजह से हल्दी की कीमतों में थोड़ा बहुत एक नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता नज़र आया था। हल्दी की कीमतों में एक तेज़ी देखने को मिली थी और इसकी क्वालिटी पर नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता नज़र आया था। बाकी और कोई दूसरा ऐसा सच कुछ फंडामेंटल नहीं है जो हल्दी की कीमतों को ऊपर लेके जाए। बात करें यहाँ से अगर ग्वार कॉम्प्लेक्स की, तो ग्वार गम का दिसंबर वायदा देख रहे हैं दस हज़ार दो सौ दस पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, डेढ़ फीसदी की तेजी के साथ। हम देख रहे हैं कि ग्वार गम का वायदा बाजार आज भी दस हज़ार के ऊपर सस्टेन होकर चल रहा है। कल को हमने ग्वार गम में दस हज़ार पाँच सौ के भी ऊपर बाजार जाता हुआ देखा था। इसी के साथ बात करें ग्वार सीड की, तो ग्वार सीड का दिसंबर वायदा देख रहे हैं अब अट्ठावन सौ के बाद सत्तावन सौ चौरासी पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। ग्वार गम और ग्वार सीड में आज हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन शाम के कारोबारी सत्र में लाल निशान के साथ ट्रेड होता हुआ नजर आ रहा है। जो बाजार है वो ऊपरी स्तर से अब कहीं ना कहीं मुनाफा वसूली के साथ टूटता नजर आ रहा है। हम देख रहे हैं कि ग्वारगम और ग्वार सीड की कीमतों में आज निचले आज ऊपरी स्तर से एक मुनाफा वसूली बनती नजर आई है। हालांकि जो एक्सपर्ट हैं उनका ये कहना था कि एक से डेढ़ हफ्ते में अगर एक से दस, एक हफ्ते से, यानी सात से दस दिनों का अगर आउटलुक लेके चला जाए तो ग्वारगम और ग्वार सीड की कीमतों में टेक्निकल खरीदारी निकल के सामने आ सकती है। हालांकि फंडामेंटल्स अभी ऐसा सच कुछ है नहीं कि ग्वार गम की और ग्वार सीड की कीमतों को काफ़ी ऊपर लेके जाए, लेकिन ग्वार गम और ग्वार सीड की कीमतों में हमने जब जब crude में अभी तेजी बनी थी तब तब हमने ग्वार गम और ग्वार सीड का वायदा बाजार तेज होता हुआ देखा था। हमने कल पिछले दो ट्रेडिंग सेशन से देख रहे थे कि कच्चे तेल का वायदा बाजार तेजी में था, तेजी में रहा था। कच्चे तेल की कीमतों में तेजी देखने को मिली थी वायदा बाजारों में, जिसका असर ग्वारगम ग्वार सीड की कीमतों पर भी हमने पड़ते देखा था और यहाँ से तेजी बनती नजर आई थी ग्वारगम ग्वार सीड की कीमतों में भी। ग्वार सीड 5900 और ग्वारगम 10,500 तक जाता नजर आया था। हमारे जो एक्सपर्ट है मोतीलाल ओसवाल के वाइस प्रेसिडेंट अमित सजेजा, उनके मुताबिक छोटी अवधि में ग्वारगम और ग्वार सीड की कीमतों में तेजी देखने को मिल सकती है। ग्वार में मौजूदा स्तर से लगभग तीन से चार फीसदी की तेजी और बनती नजर आ सकती है। एक हफ्ते का टारगेट लेके चला जाए तो ग्वार सीड में इकसठ सौ पचास और ग्वार गम में ग्यारह हज़ार एक सौ तक के लेवल्स अमित सजेजा के मुताबिक देखने को मिल सकते हैं। लेकिन ये एक हफ्ते के लिए ही है, ये ज़्यादा लंबी अवधि के लिए नहीं है। ये टेक्निकल खरीदारी है, ये कोई फंडामेंटल्स वाली खरीदारी देखने को नहीं है, नहीं मिलेगी। बात करें यहाँ से अगर soyabean की, तो soyabean का दिसंबर वादा देख रहे हैं आज पैंसठ सौ साठ पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, पैंसठ सौ निन्यानवे का ही लगा चुका है, ढाई फीसदी की तेजी है। हमने soyabean को अड़सठ सौ के बाद सीधा तिरसठ सौ पर नीचे लुढ़कते हुए देखा था।
ऊपरी स्तर से मुनाफा वसूली बनती नजर आई थी, उन निवेशकों ने इस बार मुनाफा वसूली करी थी जिन निवेशकों को पहले सोयाबीन की कीमतों में ऊपरी स्तरों पर या फिर जब निचले स्तर पर वहाँ पर खरीदारी का मौका नहीं मिला था, इस बार उन्होंने निचले स्तर पर खरीदारी करके ऊपरी स्तर से मुनाफा वसूली की है। लेकिन आज देख रहे हैं कि निचले स्तर पर सोयाबीन में एक बार फिर से खरीदारी निकली है। आपको बता दें कि हाजिर में मजबूत मांग देखने को मिली है सोयाबीन की। सोयाबीन की मजबूत हाजिर मांग के चलते सोयाबीन के सौदों की लेवाली बढ़ी है, जिसकी वजह से आज हम देख रहे हैं सोयाबीन की कीमतों में हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन शाम के कारोबारी सत्र में लगभग ढाई फीसदी की तेजी बनती नजर आई है और लगभग 200 पॉइंट की डेढ़ सौ पॉइंट की तेजी बनती नजर आई है। छियासठ सौ के लेवल्स आज हो सकता है कि वीकली क्लोजिंग होते होते एक बार फिर से देखने को मिल जाए। आपको बता दें कि भारत में सोयाबीन की बुआई के समय किसानों के पास सोयाबीन का बीज उपलब्ध नहीं था। उन्होंने जैसे तैसे सोयाबीन का बुआई महंग सोयाबीन का बीज महंगा खरीद कर बुआई करी, लेकिन फिर उसके बाद पोल्ट्री की लागत ज़्यादा बढ़ गई थी क्योंकि पोल्ट्री में सोयाबीन का इस्तेमाल बड़े पैमाने पर किया जाता है। फिर पोल्ट्री ने सरकार से गुहार लगाई थी कि कुछ किया जाए, तो फिर इसके रिगार्डिंग सरकार ने सोया डीओसी का विदेश से आयात किया था, जिसकी वजह से सोयाबीन की कीमतें कहीं ना कहीं टूटती नजर आई थी और जो भाव था वो MSP से भी नीचे लुढ़क गया था। लेकिन फिर किसानों ने सोयाबीन को धीरे-धीरे स्टॉक करना शुरू कर दिया और स्टॉक करने का ही नतीजा है कि जिसकी वजह से अब सोयाबीन की कीमतों में तेजी बनती नजर आ रही है। दूसरा, विदेशों में भी सोयाबीन की खपत थोड़ी बढ़ी है, सोयाबीन में कुछ तेजी बनती नजर आई थी, जिसकी असर भारतीय तिलहन तेल तिलहन के बाजार पर पड़ता दिखाई दिया था, क्योंकि भारत अपनी खाद्य तेल की खाद्य तेल की पूर्ति के लिए विदेशों पर निर्भर है। तो इसलिए अगर विदेशों में एक पॉइंट की भी कुछ घटबढ़ होती है तो उसका असर भारत में भी देखने को पड़ता, भारत में भी देखने को मिलता है। और इसी का असर हमने सोयाबीन की कीमतों पर पड़ते देखा था, क्योंकि यूएस में मक्का और गेहूं की जो कीमतें हैं वो इतनी बढ़ चुकी हैं कि वहां पर इनके विकल्प के तौर पर सोयाबीन का इस्तेमाल ज़्यादा किया जा रहा था, तो खपत ज़्यादा बढ़ी, इस्तेमाल ज़्यादा बढ़ा, डिमांड ज़्यादा हुई विदेश में, इसका असर भारतीय सोयाबीन की कीमतों पर भी पड़ता दिखाई दिया था। और अब खबर निकल के सामने आई है इसी बीच कि चाइना का नवंबर का जो आयात है वो अक्टूबर के महीने के मुकाबले इस बार थोड़ा ज़्यादा बढ़ गया है और चाइना को सप्लाई करने वाला और कोई नहीं, साउथ अमेरिका है। साउथ अमेरिका चाइना को सोयाबीन की सप्लाई कर रहा है, अच्छे खासे लेवल पर कर रहा है। चाइना लगातार सोयाबीन का अपना स्टॉक बनाकर चल रहा है। बीच में अमेरिका में हरिकेन देखने को मिला था, तूफान आया था, जिसकी वजह से शिपमेंट में कुछ देरी हुई थी, लेकिन फिर उसके बाद से अमेरिका ने एक बार फिर से शुरू कर दिया है। चाइना फिर से खरीद फरोख्त अमेरिका से सोयाबीन की करने लग गया है। इससे पहले जब शिपमेंट बाधित हुई थी तूफान के चलते अमेरिका में, तो चाइना ने ब्राज़ील की ओर रुख करा था। आपको बता दें कि भारत में भी पोल्ट्री वालों ने फिर से सरकार को चिट्ठी लिखी थी कि सरकार को सोया डीओसी की अवधि की जो टाइम फ्रेम है वो बढ़ा देना चाहिए, लेकिन सरकार ने सोयाबीन किसानों के हित में फैसला लिया है और इसको ना बढ़ाने का फैसला लिया है, क्योंकि अगर सरकार फिर से ऐसा कर देती है तो सोयाबीन किसान को जो फिर से आर्थिक चोट पहुंचेगी। और वैसे भी सोपा के आंकड़ों के अनुसार और सरकारी आंकड़ों के अनुसार सोयाबीन का उत्पादन पहले के मुकाबले इस बार ज़्यादा रह सकता है। सोपा के आंकड़ों के मुताबिक सोयाबीन का जो उत्पादन है इस बार लगभग पिछले साल के मुकाबले 14 से 15 फीसदी अधिक रह सकता है। और फिर सरकार ने भी और किसानों ने का भी यही तर्क है कि जब अपने घरेलू स्तर पर ही इतनी इतना ज़्यादा प्रोडक्शन रहने का अनुमान है तो फिर बाहर से आयात क्यों ही करना, बाहर विदेशियों की विदेशों की विदेशों को क्यों पैसा देना, अपनी भारत के किसानों को पैसा क्यों नहीं दें, भारत के भारत में ही अपने घरों में ही क्यों ना इसकी खरीदारी की जाए। तो इसके मद्देनज़र सरकार ने किसानों के हित में फैसला लिया है और सोया डीओसी के आयात की जो मांग करी थी पोल्ट्री, उसको हरी झंडी इस बार नहीं दी है। और दूसरा, आगे चुनाव भी है और सरकार ने हाल ही में कृषि कानून वापस लिए हैं, तो सबके मद्देनज़र अभी किसानों के हित में ही फैसला देखने को मिलता रहेगा। तो ओवरऑल रुझान सोयाबीन में अभी हाल फिलहाल में तेजी को तेजी में देखने को मिलता रहेगा। दूसरा, अगर बात करूं अगर वायदा बाजारों की, तो वायदा बाजारों में भी सोयाबीन में 7000 तक के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। केडिया एडवाइजरी के डायरेक्टर अजय केडिया के मुताबिक सोयाबीन की कीमतों में आने वाले दिनों में अभी कुछ नरमी वाला रुझान देखने को मिल सकता है, जो सोयाबीन की कीमतों को नीचे में 5900 से लेकर 6000 तक लेके जा सकता है। लेकिन इन लेवल्स पर उनके मुताबिक घबराना नहीं है, निचले स्तर पर खरीदारी के मौके ढूंढने हैं और जनवरी के मध्य तक या फिर जनवरी के अंत तक, यानी कि जनवरी 2022 के अंत तक या फिर जनवरी 2022 के मध्य तक 7000 तक के भी लेवल सोयाबीन की कीमतों में अजय केडिया के मुताबिक देखने को मिल सकते हैं। तो उन स्तरों को हासिल करने के लिए सोयाबीन में वायदा बाजार में निचले स्तर पर खरीदारी में रहा जा सकता है। सवाल ले लेते हैं दर्शकों के, कुछ सवाल भी आ रहे हैं, एक एक करके सवाल ले लेते हैं सबका, किसका किस कम्युनिटी पे सवाल है।
सबसे पहले जो सवाल आ रहा है संजय कुमार जी का ही है, बिनौला खल की रिपोर्ट। संजय कुमार जी, बिनौला खल की कीमतों में तेजी का ही रुझान है। मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, अड़तीस सौ से चार हज़ार तक के भी लेवल्स मार्च 2022 तक देखने को मिल सकते हैं। बिनौला खल की कीमतों में ओवरऑल तेजी वाला रुझान ही देखने को मिलता रहेगा। सुबह को हमने, हमसे किसी ने मक्के के बारे में पूछा था कि मक्के का आगे तेजी रहेगी या मंदी रहेगी। देखिए, soyabean का इस्तेमाल पोल्ट्री में बड़े पैमाने पर किया जाता है और इस समय वर्तमान में soyabean की कीमतों में काफ़ी ज़्यादा तेज़ी देखने को मिल रही है। अगर पोल्ट्री इंडस्ट्री soyabean की जगह मक्के का इस्तेमाल करना शुरू कर दे तो मक्के की कीमतों में कुछ तेज़ी बनती नज़र आ सकती है। अदरवाइज़ मक्के का जो बाज़ार है वो ऐसा ही सीमित दायरे वाला देखने को मिलता रहेगा। जो अभी हाल फिलहाल में मक्के के जो प्राइसेस आप लोग को मिलते नज़र आ रहे हैं, आगे भी वही देखने को मिलते रहेंगे। वीट की बात करूँ यहाँ से अगर गेहूँ की, तो अनाजों में मक्के के बाद वीट की बात की जाए तो गेहूँ में भी तेजी बनती नज़र आ सकती है अगर इसकी एक्सपोर्ट डिमांड और ज़्यादा देखने को मिले। रिकॉर्ड उत्पादन तो हर साल भारत गेहूँ का करता ही है। पिछले साल के कुछ रिकॉर्ड अगर कंपेयर करके देखें तो भारत तो भारत हर साल गेहूँ का रिकॉर्ड उत्पादन करता आ रहा है। पिछले साल के मुकाबले इस बार उत्पादन ज़्यादा रह सकता है। दूसरा, इसकी निर्यात मांग भी ज़्यादा रह सकती है, सात साल के ऊपरी स्तर तक जाती नज़र आ सकती है। हो सकता है कि गेहूं की कीमतों में कुछ हल्की फुल्की तेज़ी बन जाए। अगर एक्सपोर्ट करने के बावजूद भी अगर प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा रहता है तो हो सकता है कि गेहूं का, गेहूं की जो कीमतें हैं वो वही रहें जो पहले वाली देखने को मिल रही हैं, जो अभी देखने को मिल रही है। लेकिन अगर एक्सपोर्ट डिमांड और ज़्यादा निकलती है और भारत में प्रोडक्शन इतना नहीं रहता है तो हो सकता है कि गेहूं की कीमतों में कुछ तेज़ी बन जाए। करण जी जुड़े हैं जिनका सवाल कॉटन को लेकर आ रहा है। करण जी, कॉटन की कीमतों में तेजी का ही रुझान है। कॉटन की कॉटन की फसल को पहले हमने पिंक बॉल वॉर्म नामक कीट से पहले झुलसते हुए देखा है, पहले उससे ख़राब हुई थी। उसके बाद जो बची कुची कॉटन थी उसकी डिमांड ही इतनी थी क्योंकि लॉकडाउन के बाद से एकदम से बिजनेस अपनी पटरी पर लौटे हैं, तो स्पिनिंग मिलों से, कताई मिलों से और कपड़ा इंडस्ट्री से, कपड़ा उद्योग से काफ़ी ज़्यादा डिमांड है। एक अचानक से डिमांड उठी थी कॉटन की, जिसकी वजह से कॉटन में तेज़ी रही थी। तो प्रोडक्शन तो पहले से कमी बताया ज़्यादा भी बताया गया था, लेकिन प्रोडक्शन ज़्यादा बताया तो गया था, लेकिन फसलें भी ख़राब हुई थी। उसके बाद अब रही सही सी कसर बारिश ने पूरी कर दी। बारिश की वजह से भी जो नई आवकें थी मंडियों में वो भी ख़राब होती नज़र आई हैं, वो भी भीगती नज़र आई हैं, जिसका असर कॉटन की कीमतों में तेज़ी के तौर पर देखने को मिलता रहेगा। तो ओवरऑल रुझान कॉटन में तेज़ी का ही रहेगा और कॉटन अब उस श्रेणी में आ चुकी है जिसमें अब आप कॉटन को कॉटन की जगह सफ़ेद सोना का नाम दे दें। साल 2022 में कॉटन आपको अच्छा मुनाफा देती नज़र आ सकती है।
तो आशा करते हैं आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और जो हमारे इस यूट्यूब चैनल पर नए हैं वो हमारे YouTube channel market times TV को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आप अपने कुछ विचार साझा करने चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट्स छोड़ सकते हैं। फिलहाल बाजार की चाल में अभी के लिए बस इतना ही, लेकिन आप कहीं जाएगा नहीं क्योंकि खबरों का सिलसिला लगातार यही बना हुआ है Market Times TV पर।
आपके कारोबार के लिए फंड और लोन जुटाने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।